साथियों, पहले ब्राम मोर्चे ने और अब दीदी के दाम और दमन मोर्चा ने जूट की फ्रेक्टरियों में ताला लगा दिया है। प्रेड विनियरों की गुन्दा गिर्दी सिंडिकेर के वसुली जिरों ने जूट उद्योग और जूट किसानों को बरबादी के कगार पर लाकर छोड़ दिया है। लेकिन आपका एक चौकिदार स्थीती को सुधारने की कोशिस कर रहा है। हमने कुछ महिने पहले ही जूट के MSP में बनोत्री की है। साथ यों जब 2014 में हमारी सरकार बनी तो जूट की आउसत की मात प्रती क्विंटल 2000 रुपे की कम थी। अब ये बढ़कर लगबग दो पुनित तक पहुँच रही है। इस फैसले का लाप पस्तिम मंगाल के जूट पैदा करने वाले किसानों को भी मिल लाता है। इतना ही नहीं बाजपां NDA सरकार ने ये भी जरूरी कर दिया है कि ये हूँ चावल जैसे अनाज की पैकेजिंग जूट के बोरे में ही हो। भाई और बहनों यहां जो फैक्टरी में काम करने वाले जो मज्जूर है मुझे उनकी सिटी परिटी से का पूरी तरह ऐसाथ है। भारत मा की किसी भी संतान भारत मा पर आस्था रखने वाले किसी भी व्यक्ति को चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। 23 माई को 23 माई को चुनाव के नतीज़ आएंगे। इस समय 23 माई को जित्र साफ हो गया होगा 23 माई को जब फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार मोदी सरकार आएगी तार आपकी ये ध्यान से सुझिए आपकी नागरिक्ता का कानून पूरी शक्ति के साथ संसद में बनाया जाएगा ताकि आपको सरकार की हर योजना का पूरा लाब समय पर मिल सके आपको TMC के जगाई मताई के बंदनों में ना रहना पड़े ये इंतजाम आपका इस सेवत करने वाला है